बड़ी खबर आ रही है कानपुर से। कानपुर के देहात में अंबियापुर रेलवे स्टेशन के पास बुधवार सुबह डाउन रेल पटरी पर एक अग्निशील गैस सिलेंडर पड़ा मिला। इटावा से कानपुर की ओर जा रही मालगाड़ी के चालक ने स्टेशन मास्टर को इसकी सूचना दी। इससे अफरा तफरी मच गई। मौके पर पहुंची जीआरपी चौकी प्रभारी ने सिलेंडर कब्जे में लेकर छानबीन शुरू की है। पाकिस्तान में चीन की पीएलए की तैनाती होगी जल्द ही। इस दिशा में पाकिस्तान और चीन एक समझौता करने जा रहे हैं। चीन का मानना है कि पाकिस्तान चीनी नागरिकों की सुरक्षा करने में सक्षम नहीं है। वो चाहते हैं कि पीएलए पाकिस्तान में चीनी नागरिकों की सुरक्षा करे। पाकिस्तान में पिछले कुछ समय में चीनी नागरिकों को निशाना बनाकर कई हमलों को अंजाम दिया गया है। इससे शी जिनपिंग सरकार की चिंता बढ़ गई है। डिलीवरी बॉय की हत्या के मामले में नया मोड़ आया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में फ्लिपकार्ट के डिलीवरी बॉय भरत कुमार प्रजापति की दो मोबाइल और पैंतीस हजार रुपये लूटकर हत्या करने के मामले में नया मोड़ आ गया है। हत्या का प्रमुख आरोपी चिनहट निवासी गजानन फ्लिपकार्ट में ही काम करता था। करीब एक साल पहले गजानन को दो लाख रुपए के गबन के आरोप में नौकरी से निकाल दिया गया था। महाराष्ट्र के पुणे में दो अक्टूबर की सुबह एक हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। इस हादसे में पायलट समेत तीन लोगों की मौत हो गई। हेलीकॉप्टर पुणे के Oxford County golf course helipad से उड़ान भरकर मुंबई जा रहा था। उड़ान भरने के तुरंत बाद हेलीकॉप्टर शहर के रिहायशी इलाके बावधान के पास क्रैश हो गया। दिल्ली पुलिस ने ड्रग्स की एक बहुत बड़ी खेप बरामद की है। जानकारी के मुताबिक करीब 500 किलो से ज्यादा का कोकीन बरामद किया गया है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने कार्रवाई करते हुए इसे अंजाम दिया है। बता दें कि इस कोकीन की कीमत 2000 करोड़ से भी अधिक बताई जा रही है। दिल्ली पुलिस ने ड्रग्स की ये अब तक की सबसे बड़ी खेप बरामद की है।